दोस्तों, हम अपने पड़ोसियों को चुन नहीं सकते, यानी ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे पड़ोसी हमारे अनुसार ही हों। हमारे पड़ोसी अच्छे हों तो उनके साथ अच्छे संबंध भी रहते हैं और ज़रूरत पड़ने पर एक दूसरे के काम भी आते हैं, लेकिन काफ़ी बार हमें परेशान करने वाले पड़ोसी मिल जाते हैं। जब कोई पड़ोसी हमसे डायरेक्ट लड़ाई झगड़ा या गाली गलौज करे तो हम उसके खिलाफ पुलिस कंप्लेंट कर सकते हैं, लेकिन पड़ोसियों की लड़ाई या परेशानी हमेशा डायरेक्ट नहीं होती, बल्कि वो ऐसे छोटे-छोटे काम करते हैं जिनसे कोई बड़ा अपराध भी नहीं बनता और उन चीज़ों को सहन भी नहीं किया जा सकता। और सबसे खास बात कि हम छोटी-मोटी चीज़ों पर कोई शिकायत करते हैं तो उसके लिए कोई सबूत भी हमारे पास नहीं होता, क्योंकि ऐसी चीज़ें अस्थायी प्रकृति की होती हैं। जैसे हमारे घर के आगे कचरा डाल देना, अपनी गाड़ी हमारे घर के आगे खड़ी कर देना या गाड़ी खड़ी करके रास्ता ब्लॉक कर देना, अपने घर में जानवर रखना और उस जानवर के द्वारा हमारे घर के आगे गंदगी करवा देना, या फिर अपने घर में तेज़ म्यूजिक बजाकर भी आपको परेशान किया जा सकता है। ऐसी छोटी-छोटी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जिनसे हमें परेशानी होती है, लेकिन हमारे दिमाग में केवल ये सवाल रह जाता है कि इसका क्या उपाय करें। आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि इस टाइप के एक्ट करके अगर कोई पड़ोसी आपको परेशान कर रहा है तो आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले तो यही राय है कि अगर ऐसी कोई परेशानी हो तो हमें पड़ोसी से बातचीत करके उसका हल निकालना चाहिए और आपस में संबंध अच्छे रखने चाहिए। लेकिन अगर कोई इस तरह से नहीं माने तो हमें कोई कानूनी कार्रवाई करनी ही पड़ती है। हम कहीं भी शिकायत करें या कोई कानूनी एक्शन लें तो हमें सबसे पहले तो एविडेंस की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए ऐसे पड़ोसी को हैंडल करने के लिए सबसे पहले तो हमें उसके खिलाफ एविडेंस कलेक्ट करने होंगे ताकि हम अपनी शिकायत के कंटेंट्स को प्रूव कर सकें। बिना एविडेंस के कभी भी ऐसी चीज़ों के खिलाफ हमें एक्शन नहीं लेना चाहिए, नहीं तो आप कंप्लेंट करेंगे उसमें फेल हो जाओगे और आपका पड़ोसी आप पर और भी ज़्यादा हावी होने की कोशिश करने लगेगा। इसलिए ऐसी स्थिति में कोई भी एक्शन लेने के पहले आप एविडेंस कलेक्ट करें। एविडेंस में पड़ोसी के इस टाइप के एक्ट के फोटोग्राफ, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग हो सकती है, या आप उसके साथ ये बात करें कि आपके घर के आगे कचरा ना करे या गाड़ी खड़ी ना करे या अन्य किसी टाइप से आपको परेशान ना करे, तो आप वो बात करते समय की ऑडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, जिसमें आपका पड़ोसी ये तो मान लेगा कि उसने ऐसा कोई काम किया है, लेकिन वो या तो उसे नहीं करने से मना कर देगा या फिर उसे टाल देगा। उसका रिस्पॉन्स कुछ भी हो, ऑडियो रिकॉर्डिंग में ये तो आ ही जाएगा कि उसने आपको परेशान करने के लिए कोई एक्टिविटी की है।
अगर आपके उसके साथ संबंध बिगड़ गए हैं या आप उससे बात करने की स्थिति में ही नहीं हैं तो भी कोई बात नहीं, लेकिन उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग ज़रूर बना लें जिसमें वो ऐसा कोई काम करता हुआ नजर आ जाए जिससे आपको परेशानी होती हो या जो nuisance की कैटेगरी में आता हो। इसके बाद आप अपने एरिया के सब डिविजनल मजिस्ट्रेट यानी कि एसडीएम के पास क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की section 133 के अंतर्गत शिकायत फाइल कर सकते हैं। कोशिश करें कि आप उस शिकायत में अपने आसपास के अन्य लोगों को भी शामिल कर सकें, क्योंकि अगर एक से ज़्यादा लोग कंप्लेंट करते हैं तो उसका इम्पैक्ट पॉजिटिव और अच्छा आता है। उस शिकायत के साथ आप फोटोग्राफ्स के प्रिंट पेश करें, वीडियो रिकॉर्डिंग और ऑडियो रिकॉर्डिंग को सीडी में तैयार करवा के पेश करें और साथ ही ऑडियो रिकॉर्डिंग की ट्रांसक्रिप्ट कॉपी तैयार करके भी पेश करें। ट्रांसक्रिप्ट कॉपी से मतलब है कि जो बातें ऑडियो रिकॉर्डिंग में हैं उनको आप टाइप करवाकर पेपर पर प्रिंट करवा लेंगे, क्योंकि कोई अधिकारी हो सकता है आपकी रिकॉर्डिंग को ना सुने, लेकिन अगर ट्रांसक्रिप्ट कॉपी होती है तो उसको पढ़ना इजी हो जाता है। ट्रांसक्रिप्ट कॉपी में जो पोर्शन आपकी शिकायत से रिलेवेंट हो आप उसको बोल्ड या हाईलाइट भी कर सकते हो। दोस्तों, ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग को कोर्ट में कैसे प्रूव किया जाए, इस पर हमने चैनल पर अलग से वीडियो पोस्ट किया हुआ है, जो आप स्क्रीन पर ऊपर दिखाई दे रहे लिंक से देख सकते हो और उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया जा रहा है। इस तरह से जब आप एसडीएम को कंप्लेंट करते हैं तो एसडीएम उस कंप्लेंट पर संबंधित थाने से रिपोर्ट मंगवाते हैं और रिपोर्ट के बाद उस व्यक्ति को नोटिस जारी कर दिया जाता है जिसके खिलाफ कंप्लेंट की गई है। नोटिस जनरली पंद्रह दिन का होता है, लेकिन अगर एसडीएम को ये लगे कि nuisance ऐसा है जिसको जल्दी या तुरंत रोका जाना जरूरी है तो कम टाइम का नोटिस भी दिया जा सकता है। नोटिस में आपके विरोधी पक्ष को nuisance हटाने के लिए आदेश भी दिया जाता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि नोटिस देने के बाद आपका पड़ोसी आपको परेशान करना बंद कर दे, या ये भी हो सकता है कि आपका पड़ोसी भी एसडीएम के सामने अपीयर होकर आपकी कंप्लेंट का जवाब दे और ये कहे कि उसने कोई nuisance किया ही नहीं है। अगर वो नोटिस के पीरियड में भी ना सुधरे और nuisance करना बंद ना करे तो आपको फिर से एक एप्लीकेशन देनी होगी जिस पर दोबारा पुलिस से रिपोर्ट मंगवाई जाएगी और इस बार मजिस्ट्रेट पुलिस को ऑर्डर दे सकता है कि पुलिस आपके पड़ोसी के खिलाफ इंडियन पेनल कोड की सेक्शन 188 के अंतर्गत एफआईआर रजिस्टर करे और कार्यवाही करे। section 188 में एक महीने तक की जेल और जुर्माने की सजा हो सकती है। आप ये भी जान लीजिए कि section 188 तब लगाई जाती है जब कोई व्यक्ति किसी पब्लिक ऑफिसर के आदेश को नहीं माने। दूसरी परिस्थिति में अगर आपका पड़ोसी भी एसडीएम के सामने उपस्थित होकर अपना जवाब फाइल करता है और आपके द्वारा कंप्लेंट में लगाए गए एलिगेशन से इनकार करता है तो एसडीएम दोनों तरफ के एविडेंस को देखने के बाद उचित ऑर्डर दे सकते हैं। अगर इन चीज़ों को लेकर या आपके बात करने पर पड़ोसी लड़ाई झगड़ा करता है तो उसके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की section 107 में कंप्लेंट की जा सकती है। ये कंप्लेंट आप एसडीएम को या फिर डायरेक्ट पुलिस को भी कर सकते हैं। और अगर पुलिस को लगता है कि लड़ाई झगड़ा ज़्यादा है या जिसके खिलाफ शिकायत की गई है वो ऐसे ही मानने वाला नहीं है, तो पुलिस उसको section 151 में अरेस्ट भी कर सकती है। इसके बाद आपके पास एक ऑप्शन और भी है कि आप अपने पड़ोसी के खिलाफ डैमेजेस के लिए सिविल केस फाइल कर सकते हैं, जिसमें आपको हुए नुकसान के लिए और हैरानी परेशानी के लिए क्षतिपूर्ति मांग सकते हैं। सिविल केस थोड़ा लंबा चल सकता है, लेकिन अगर आपने पहले से एविडेंस कलेक्ट करके केस फाइल किया है तो आपके फेवर में ऑर्डर ज़रूर होता है। दोस्तों, उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि अगर पड़ोसी परेशान करने वाला हो तो उसको आप कैसे हैंडल कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और इसी टाइप की लीगल जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नए आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। ऐसी ही यूज़फुल लीगल जानकारियों के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।